नमस्कार, जय हिंद। BATRA DEFENCE ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी देश के वीर जवानों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, TIRANGA SERIES के साथ मैं हूं आपके साथ विवेक मिश्र। इस सीरीज में हम लोग कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करते हैं जो आपके हर एक परीक्षा के लिए, डिफेंस के EXAM के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। तो बिना देर किए हुए चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को और देखते हैं कि आज आपके लिए TIRANGA SERIES में कौन सा महत्वपूर्ण सवाल है। दोस्त, क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने है, which of the following countries has the largest land border with India. यहां पर आपको बताना है कि भारत का वह कौन सा राज्य है जो कि सबसे लंबी अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाता है। आपके ऑप्शंस हैं चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश और नेपाल। तो यहां पर आपको पता है कि भारत की जो सबसे लंबी सीमा लगती है, भारत की सबसे लंबी सीमा वो होती है आपके बांग्लादेश के साथ, जो कि होता है 4096 किलोमीटर। यहां पर आपको ये पॉइंट समझना है। बट यहां पर कौन से और महत्वपूर्ण पॉइंट होंगे जो आपके EXAM के लिए काफी बेनिफिशियल हो सकते हैं, उस बिंदु पर हम लोग चर्चा करेंगे, उस पॉइंट की बात करेंगे। और आपके सामने है उसी से संबंधित एक मैप आपके सामने। यहां पर आप देखिए, इसके अलावा कुछ और भी महत्वपूर्ण चीजें मिलेंगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो यहां पर आप देखिए तो 5 इंडियन स्टेट यहां पर आपको नाम भी दिए गए हैं, और वो 5 इंडियन स्टेट कौन कौन से हैं? असम है, वेस्ट बंगाल है, मिजोरम है, मेघालय है और इसके बाद त्रिपुरा है। ये सभी के सभी बॉर्डर शेयर करते हैं बांग्लादेश के साथ। इस बात को आप जरा मैप के साथ समझिए। तो ये होती है आपकी बांग्लादेश की ये सारी सीमाएं, ये बांग्लादेश की सीमाएं आपके सामने हैं। और इसके बाद में आप देखेंगे तो जो हमने ये रेड कलर में बनाया है यही टोटल डिस्टेंस हो जाती है 4096 किलोमीटर। तो यहां पर पहला पॉइंट आपको ये मिल गया। अब इसके बाद दूसरे पॉइंट की अगर बात करें कि कौन कौन से स्टेट हैं इंडिया के जो कि बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, तो यहां पर आप सबसे पहले <coughs> देखिए तो असम करता है कि नहीं, तो जो बिल्कुल करता है असम। इसके बाद में देखिए यहां पर है, ये है आपका वेस्ट बंगाल, ये होता है आपका सेकंड। और यहां पर देखिए दिया गया है मिजोरम, तो मिजोरम भी करता है। और इसके साथ साथ में आप देखेंगे तो मेघालय और त्रिपुरा है, तो यहां पर फोर्थ नंबर पर है मेघालय और फिफ्थ नंबर पर है त्रिपुरा। तो यानी कि 5 ऐसे स्टेट हैं भारत के जो कि बॉर्डर शेयर करते हैं बांग्लादेश के साथ, और यही होती है सबसे लंबी सीमा। दूसरा प्रश्न आपको पूछा जा सकता है कि सबसे कम सीमा कौन बनाता है, सबसे कम सीमा कौन शेयर करता है, तो आंसर आपका होगा अफगानिस्तान। यहां पर आंसर आप क्या लगाएंगे, अफगानिस्तान लगाएंगे। और भारत अफगानिस्तान के बीच की जो बाउंड्री है 106 किलोमीटर है। तो यहां पर मैक्सिमम और मिनिमम वाले को आप ध्यान में रखिए, ऐसे क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं कि मैक्सिमम किसकी है और मिनिमम किसकी है, तो दोनों टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। दूसरा पॉइंट आपको यह भी पूछा जा सकता है कि इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में जो बाउंड्री लाइन है, इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में जो बाउंड्री लाइन है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं डूरंड लाइन इसी को बोला जाता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? डूरंड लाइन बोलते हैं भारत और अफगानिस्तान के बीच की सीमा को, जो कि होता है मात्र 106 किलोमीटर। चलिए अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और अब आपके सामने है question number 2, which of the following states of India is connected by international border from three side. यहां पर आपको बताना है कि भारत का वह कौन सा ऐसा स्टेट है जो कि तीन तरफ से अंतरराष्ट्रीय सीमाओं के जरिए जुड़ा हुआ है। तो यहां पर आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, असम है, पश्चिम बंगाल है, नागालैंड है और सिक्किम है। तो इस सवाल का आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड में सही जवाब आपका होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि आपका सही जवाब हो जाएगा सिक्किम। सिक्किम एक ऐसा राज्य है भारत का जो कि थ्री टाइप से, तीन तरफ से ये अंतरराष्ट्रीय सीमाओं से घिरा है। अब यहां पर हम लोग देखते हैं जैसे कि अगर एग्जाम्पल के तौर पर ये वाला एरिया ये सिक्किम हो गया और फिर इसके बाद आप जानते हैं कि ये वाला एरिया जो होता है ये होता है आपका भूटान। तो यहां पर आप एक एक करके जरा इसको लिखेंगे। ये वाला एरिया क्या हो गया, इसको हम लोग कहते हैं नेपाल है, और इसके साथ में यहां पर होता है आपका सिक्किम, यहां पर है सिक्किम, ये वाला एरिया होता है आपका भूटान, और इसके बाद में यहां पर आप देखेंगे तो ये वाला एरिया हो जाता है तिब्बत का, लेकिन इस पर अधिकार किसका है, तो यहां पर होता है चाइना। तो इस तरीके से आप देखिए तो सिक्किम ही एक ऐसा स्टेट है जो कि कितने तरफ से, तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा, एक तरफ ये हो गया भूटान, दूसरी तरफ हो गया आपका तिब्बत और तीसरी तरफ हो गया आपका नेपाल। तो ये तीन तरफ से अंतरराष्ट्रीय सीमाओं के जरिए घिरा हुआ है। अब इसके बाद यहां पर इस बात को समझने के लिए एक मैप आपको देखना है और इस मैप में आप देखेंगे तो ये आपका मैप हो जाता है और इसके बाद यहां पर देखिए तो ये पूरा सिक्किम है। एक तरफ यहां पर देखेंगे तो नेपाल होता है, यहां पर देखेंगे तो चाइना या तिब्बत होता है और फिर इसके बाद यहां पर आप देखेंगे तो भूटान होता है। कुल तीन तरफ से ये अंतरराष्ट्रीय सीमाओं के जरिए घिरा हुआ है। ये भी आपके EXAM के लिए महत्वपूर्ण होंगे। हो सकता है कि सीधे सीधे सवाल आपको यहां से न मिले, बट इस तरीके के सवाल अगर हम लोग टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की बात करते हैं तो NDA CDS में आपके AGNIVEER के EXAM में कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस मिलते रहते हैं। अब चलिए इसमें एक पॉइंट आपको और भी बतला देते हैं कि जो 35वां और 36वां 35th और 36th amendment हुए हैं हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 1974-75 में, तो उसी के जरिए सिक्किम जो था <coughs> भारत का संघ, भारतीय संघ का ये क्षेत्र बना था। तो यहाँ पर क्या था, 35वां संविधान संशोधन जब हुआ था तो ये पूर्ण राज्य का नहीं बल्कि इसको अर्ध राज्य का दर्जा दिया गया था और इसके बाद 36वें संविधान संशोधन के जरिए इसको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी आप नोट करके रखिएगा, EXAM के लिए महत्वपूर्ण होगा। चलिए यहां तक की सारी बातें आपने समझ लिया है और एक पॉइंट यहां पर और भी आपको बतलाना है। पॉइंट आपका ये है कि तिब्बत कहां पर है। तिब्बत होता है आपके नॉर्थ में, Tibet in the north and north east, Bhutan in the east, Nepal in the west and West Bengal in the south.
ये आपको यहां पर ध्यान में रखना है। तो ये सारे पॉइंट्स आपके EXAM के लिए जरूरी होंगे। अगला सवाल देखिए आपके लिए है question number third, the territorial dispute of Gilgit Baltistan is between which of the following. तो यहां पर आपको जो क्षेत्र का विवाद है गिलगिट बाल्टिस्तान का वही बताना है कि ये कहां पर है, इंडिया एंड चाइना के बीच में है, India and Bangladesh, India and Pakistan या फिर है पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान। तो यहां पर आप जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में है गिलगिट और बाल्टिस्तान का जो प्रदेश है, इसी के बीच में यह विवादित है, डिस्प्यूटेड एरिया है बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। और आप जानते हैं कि अगर इसमें आप देखेंगे तो ये वाला पूरा क्षेत्र होता है इस मैप के जरिए। तो यहां पर आप ध्यान दीजिए क्या क्या पॉइंट आपके EXAM के लिए यहां पर जरूरी होगा, इस मैप के जरिए इस बात को समझिए। देखिए जैसे कि अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके सामने <coughs> पूरा मैप है इंडिया का, और इस मैप के जरिए जब आप देखेंगे तो यहाँ पर ये वाली जो बाउंड्री है, ये सारी बाउंड्री जो है ये हमारे इंडिया की होती है। और इसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे तो यहीं पर मौजूद है क्या, यहीं पर मौजूद है आपका ये गिलगिट और बाल्टिस्तान का क्षेत्र, ये होता है गिलगिट बाल्टिस्तान। और आप जानते हैं कि ये वाला जो एरिया होता है ये किसमें होता है, ये आता है पीओके के क्षेत्र में। कहां पर है ये, तो ये पीओके के क्षेत्र में आता है। इसलिए आपको यहां पर ये ध्यान में रखना है कि किसके किसके बीच में यह बाउंड्री लाइन को शेयर करता है, बाउंड्री लाइन को शेयर नहीं बल्कि किसके किसके बीच में यह डिस्प्यूटेड एरिया है। तो आपको ध्यान में रखना है कि इंडिया और <coughs> पाकिस्तान के बीच में इसका क्षेत्र होता है। चलिए एक बार इसको और भी समझ लेते हैं। यहां पर आपको पॉइंट दिया गया है कि गिलगिट बाल्टिस्तान पाकिस्तान अधिकृत लद्दाख के भीतर एक स्वायत्तशासी क्षेत्र है, जिसे पहले उत्तरी क्षेत्र या सुमाली के नाम से जानते थे। यह भारत की उत्तरतम राजनीतिक इकाई है। गिलगिट बाल्टिस्तान जो है वो कश्मीर का हिस्सा होता है और वर्तमान में अगर आप देखेंगे तो ये कुछ हिस्सा इसका जम्मू कश्मीर में और कुछ इसका ज्यादा हिस्सा इसका लद्दाख वाले क्षेत्र में पड़ता है। तो इस तरीके से ये पॉइंट भी आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, खास करके डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस एरिया में आपको ध्यान में रखना है कि किस तरीके से यहाँ पर पीओके वाले क्षेत्र पर किसका अधिकार है। तो ये सारी बातें आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और अब आपके सामने जो है वो क्वेश्चन नंबर 4 है, which of the following district of Uttar Pradesh does not have a common boundary with Nepal. यानी कि आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जो कि नेपाल के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता है, यही आपका सवाल है। और यहां पर आप ध्यान दीजिए कि आपको ऑप्शंस जो दिए गए हैं वो है पीलीभीत, बलरामपुर, कुशीनगर और श्रावस्ती। हालांकि ऐसे क्वेश्चंस आपको इसलिए मैंने दिए हैं ताकि आप बेहतर तरीके से थीम को समझ सके कि किस तरीके से EXAM में आपके क्वेश्चंस बनते हैं। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि उत्तर प्रदेश के कुल 7 ऐसे जिले हैं, 7 जिले हैं जो कि बाउंड्री शेयर करते हैं किसके साथ, तो ये बाउंड्री शेयर करते हैं नेपाल के साथ। ये बात आपको यहां पर ध्यान में रखनी है। ऑप्शन जो आपको दिए गए हैं इसके अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा कुशीनगर होगा। और कुशीनगर जो होता है ये नेपाल के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता है, पीलीभीत, बलरामपुर और श्रावस्ती के साथ ही शेयर करता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक मैप आपको दिया गया है, इस मैप के जरिए आप समझ सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जितने भी क्षेत्र आपको यहाँ पर दिए गए हैं, ये होता है आपका महाराजगंज है, लास्ट में यहाँ पर आप देखेंगे तो कुशीनगर का पड़ता है। इसके बाद देखिए महाराजगंज है, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी और पीलीभीत। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि ये सारे इस डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं उत्तर प्रदेश के जो कि बाउंड्री शेयर करते हैं नेपाल के साथ। यहाँ पर आपके लिए कुछ अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट भी हैं और वो पॉइंट्स आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। यहाँ पर आपको जानना है कि a total of 7 district of Uttar Pradesh touches the Nepal border. तो यहाँ पर आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि कितने जिले ऐसे हैं उत्तर प्रदेश के जो कि सीमा बनाते हैं नेपाल के साथ, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा टोटल 7 डिस्ट्रिक्ट है। अब इसके बाद they are Pilibhit, Lakhimpur Kheri, इसके बाद है बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज है। यहाँ पर आपको ध्यान में यही रखना था कि कुशीनगर जो है, ये कुशीनगर की जब हम लोग बात करते हैं तो ये आपको कुशीनगर जो है ये बाउंड्री शेयर नहीं करता है नेपाल के साथ, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी आपने देखा था। चलिए अगला और आज की इस सीरीज का हम लोग आखिरी सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 आपके सामने है। यहां पर आपसे पूछा गया है कि generally India is divided into how many major regions. तो आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि भारत को मुख्य रूप से कुल कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, इसमें 3, 4, 5 और 6 दिया गया है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन के तौर पर सही जवाब आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टोटल 4 टाइप में हम भारत के डिवीजन को, भारत के रीजन को हम लोग क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। ये मेजर रीजन होते हैं। इसके अलावा आप जानते हैं कई सारे इसके सब रीजन होते हैं, उसमें भी इसको डिवाइड किया जाता है। तो यहां पर आपको ये बात ध्यान में रखनी है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं अगले पॉइंट की। तो अगले पॉइंट में आपको देखिए यहां पर तो ये आपको क्या दिया गया है, यहां पर जब आप देखेंगे तो आपको ये सारी बातें महत्वपूर्ण तरीके से दी गई हैं कि भारत को कुल मुख्य तौर पर 20 छोटे छोटे पार्ट्स में, 58 मध्य वाले में और इसके बाद में 4 बड़े क्षेत्र में डिवाइड किया जाता है। और जब 4 बड़े क्षेत्र में इसको हम लोग डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कौन सा होता है। तो यहाँ पर आप देखिए तो ये वाला एरिया जो होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं नॉर्दर्न माउंटेनियस रीजन कहते हैं। इसके बाद यहां पर आप देखेंगे जो बीच वाला एरिया होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेट प्लेन ऑफ इंडिया कहते हैं, और इसको हम लोग कहते हैं साउथ का पेनिनसुलर रीजन। और उसके बाद तटीय मैदान होते हैं और इसके बाद द्वीप समूह होते हैं। तो ये इसके 4 मेजर पार्ट्स होते हैं जहां पर इसको डिवाइड किया गया। 5 महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रैक्टिस किया हम लोगों ने आज के अपने इस इंपॉर्टेंट सेशन में। जिस तरीके से आपने देखा है कि NDA और CDS के EXAM में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, काफी महत्वपूर्ण हो सकता है यह सीरीज आपके लिए। तो ऐसे ही सीरीज के साथ लगातार जुड़े रहिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा दीजिए BATRA DEFENCE ACADEMY के ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासरूम प्रोग्राम के साथ। हमारे क्लासरूम प्रोग्राम के बारे में अगर आप कोई जानकारी चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे संस्थान में विजिट कर सकते हैं। तो मिलेंगे आपसे फिर TIRANGA SERIESE के एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।